नमस्कार दोस्तों आपके अपने यूट्यूब चैनल इनोवेशन वाइफाई स्टड़ी में आपका स्वागत हैं वेलकम टू इनोवेशन वाइफाई स्टड़ी देखें गाइज कंटिन्यूस की तीसरी क्लास लेके आये हैं आद तो जल्दी सी क्लास को शेयर कर दीजिएग गाइज चलेगा गाइज शुरू करते हैं देखेंगा दो क्लास आपने लगा ली होगी पीछे और आपको कंटिन्यूस समझ में भी आया गा फर्स्ट क्लास में मैंने आपको इसका थोड़ा सब बेसिकली आपको बताया था भी कंटिन्यूस फंक्शन किस परकार से होते हैं किस परकार से इसको शोल करते हैं वितिनों कंडिशन स्रेटश्पाई होनी चाहिए फोफ फंक्शन पर राइट हैं लीमिट और लेप्ट हैंड लिमिट इनकी क्या रहनी चाहिए इक्वल रहनी चाहिए तब फंक्रिंग अके क्या रहेगा बट डीस रहेगा तो यहां से यहां पर लेकर देता हूं कि तीनों की तीनों कंडिशन एक्वल रहेगी इसमें से हमें तीनों कंडिशन यहां पर लेकर नहीं आनी है only for c की value find करनी है तो हमें दो ही condition लेकर आएंगे f of 0 equal रहेगा f of 0 प्लस में 0 पर यह कंडिशन दो कंडिशन हम लेकर आजाएंगे तो हमारे पास में function क्या रहे c की value आजाएगे क्योंकि equal करके हम इससे c की value निकाल सकते हैं तो तीनों यहां पर लेके नहीं आने है हमें देखिएगा कि उसन किस प्रकार से शोल आता है f of 0 पे function क्या है one by two है equation number first कर दीजिएगा यहां से equation number first कर दीजिएगा यहां से कि चलिएगा कि second क्या करेंगी एक्स इस इकल टू zero फर फलन की कौन सी शिमा निकालेंगे फलन की दाईई शिमा आपकी मर्जिए है आप 20 शिमा भी निकाल सकते हो आप 20 शिमा भी निकाल सकते हैं दाईई शिमा है चलिएगा गाइज तो आप लिखोगे 0 प्लस में 0 is equal to limit h tends to zero आपने लिखा है f of 0 प्लस में h चलिएगा गाइज not equal 0 है तो only for one ही condition आपको question में दिखाई दे रहेगे यह है only for यह ओपर वाड़ी तो guys not equal 0 है तो यह condition है तो यहां पर लिखोगे कि limit h tends to zero और one minus cos c x की जगए आपको क्या करना है जीरो प्लस में h put करना है आपने put कर दिया upon में क्या आएगा जीरो प्लस में h जहां जहां आपको x दिखाई दे रहा है guys वहां पर आपका क्या होगे 0 प्लस में h put करोगे guys क्यों सुन में तो देखिएगा limit h tends to zero one minus cos zero है और प्लस में h है तो एची रहेगा ch कर दिया डायरेक्ट कि यहां से देखिएगा हमारे पास में क्या बणा है h और sign h हो गया क्यों सब्सक्राइब अब देखिएगा उपर क्या है हमारे पास में दिखाई दे रहा है आपको को सी अच और निचे है sign h तो इसको एक में convert करते हैं अब guys आपने मेरी पहले वाले जो क्लासें थी 2019 की क्लासें थी हमारे पास में जो डेरिवेटिव के आपको करवाए थी उसमें मैंने बताया था कि शुत्तर कोस के कि हमारे पास में होता है वन माइनस कोस एक्स रेक होता है वन प्लस में कोस एक्स अगर वो नहीं देखा है तो guys यहां पर देख लिजेगा कोई बात नहीं दुबारा बता देता हूं कि वन माइनस कोस एकल टू कनवर्ट होता है टू को शाइन स्केर एक्स अपॉन में टू में और यह वन प्लस कोस वाड़ा ना वन प्लस कोस है तो यह कनवर्ट होजेगा वन टू को स्केर एक्स बाई टू में और यह कनवर्ट होजेगा गाईज टू साइन स्केर एक्स बाई टू में क्योंकि यह डेरिवेट्ट्व में फोर्मूले होते हैं वहीं से ये सुटर बनते हैं तो आपको इतना याद रखना है कि one minus is equal to two sine square x by two होता है one plus में आए तो इसको कोश्में कनवर्ट करते हैं तो स्केर एक्सवाइटू में इस हो जाते हैं तो गाइज यहां पर हमारे पास में क्या है वन माइनस को से तो कौन सा फॉर्मूला लगेगा उपरवाड़ा लगेगा तो उपरवाड़े से कनवर्ट कर दीजिए गास लिमिट एच टेंस टू जिरो कि यह बनेगा टू साइन स्केर सी एच अपॉन में टू अपॉन में क्या है एच और साइन एच कनवर्ट हो गया चलिएगा नेक्स्ट देखीगा लिमिट एच टेंस टू आपके पास में जीरो है एक कनडिशन यहां से देखीगा कि इस परकार से शोल कर पाते हैं इनको कि हमारे पास में इसका होल स्केर लगाते हैं मैं इस टू को अलग रखता हूं हमारे पास में कनडिशन होती है कि लिमिट एक्स टेंस टू जीरो या एच टेंस टू जीरो तो मिन फेले लंगे थो साइन एक्स अपॉन में एक्स इस इकल टू क्या होता है वन होता है तो इसके हसाब से इसके क्यूश-वन को करेंगे हम तो टू को अलग रख दिया मेने यहां से देखिए गा मैं इस किसमें साइन को कनवर्ट करता हूं साइन सी एच अपॉण में क्या है वैं गारर में चक्का कर दिया घंए इसका मैंने कर दिया होल सक्रेड क्या गर लिए औल्लीव इसका हुल सक्रेड något कي है काइज समझियेगा यहां से कि उसन को समझना अतयाऊशक है तो सिए अपॉन में टू का भी मैं क्या करूँगा मैंने यहां पर क्या किया है कि सीच अपॉन में टू से इसको मल्टिप्लाइ कर दिया और सीच अपॉन में टू से इसको डिवाइड कर दिया और इसका भी होल स्केर है तो इसका भी मैंने क्या लगा दिया होल स्केर लगा दिये इस फोर्मूले के लिए कर रहा हूं क्योंकि इसका मान क्या होता है वारी पास में वन होता है तो चलिए गा निचे भी यही कंडिशन रहेगी हमारी साइन है एट अपन में है इसको भी मैंने ऊपर नीचे क्या कर दिया च से डिवाइड कर दिया तो अच से multiply भी करूँआ पहले एक हमारे पास में है एक से multiply करूआ तो यह होजेगा है तो अब अलग-अलग पर हम क्या करेंगे limit पूट करेंगे तो limit पूट करेंगे गाइज तो देखेगा हमारे पास में वेल्यू क्या आजएगी है एक टेंस टू हमें बढ़ाना है जीरो चलिएगा यहां से देखीगा एक की स्केर है और यहां पर देखेगा एक बार और लिख देता हूं गाइज limit h tends to 0 फो एपॉन में यह क्या आईगी फोर अनमें कर Originally इस की वोल स्केर को में ने खॉल दिया है शाइन सी एच अपॉन में टू अपॉन में सी एच अपॉन में टू का हॉल स्केर अपॉन में वेल्यू क्या है एच का स्केर और यह है साइन एच अपॉन में एच यह वेल्यू है साइन यह एच की स्केर से एच की स्केर क्या होगी कैंसल होगी टू यह टू बच गया इसको भ श्रकूट करेंगे तो हमारे पास में इसकी हो जाती है साइन x upon behave एक अपावन में इसकी वेलिव नावे खopardy तो यहमारे पास फॉंक्षन आएगा पाउम्म में टो सी स्ट्व Waarग्या सेगओ डाईएगी चलिए गा नैस्ट पर देखते हैं मिवे इक्वे समीकर्ण फर्स्ट वै कि एक सेकंड से गाइस देखेगा कि इस परकार से शोल करेंगे कि वन अपॉन में टू इक्वल है सी स्केर अपॉन में तू क्यों मैंने स्टाटिंग में भी आपको बताया था कि ये condition satisfy करेगा तो function continuous होगा तीसरी हमें निकालनी नहीं यहां पर इसने बोला है भी function क्या है continuous है तो यह condition satisfy होगे तीसरी हमें यहां पर नहीं निकालनी है तो यहीं दो equation से हमारा कम चल जाएगा यहां से तो यहां से c की value find करनी है cross multiply करा दीजेगा c square is equal to क्या होजेगा 2c2 is equal to 2 होजेगा तो c square is equal to 1 होजेगा तो c की value क्या आएगी c की value हमारे पास में यहां से c is equal to plus minus 1 आ जाएगी तो c की value हमारे पास में क्या आएगी प्लस माइनस से वन आई यही हमें find करना था c की value क्या आएगी जब function x is equal to 0 पर continuous है तो guys c की value हमारे पास में प्लस माइनस से वन आईगी अब चलते हैं next question की तरफ चलिएगा guys next question पर चर्चा करते हैं next question में आपको दिया गया कि function इस प्रकार से डिफाइन किया गया है तब a थता बी के मान ग्यात कीजिए जिससे की फलन f of x is equal to interval दिया गया close interval में यह continuous है तो a और b की value find करने हैं guys जब function आपका close interval 4 और 6 में क्या है continuous है close interval की condition यहां पर 4 और 6 पर है तो हम जो continuous की conditions देखेंगे function continuous है तो किस किस पर होगा भी यहां पर 4 और 6 पर होगा क्योंकि जब function की value क्या है 4 से equal है या less than है तब function की value 3 है और 4 से जब x की value greater than है तो function की value change हो जाती है तो यानि क्या हो गया ब्रेक हो गया यहां पर ठीक है तो यहां पर value change होगी तो उस पर हम continuous की condition चेक करते हैं चलिएगा guys यहां पर इसी प्रकार से जब function की value 6 से less than है तो यह a x plus में b है जब 6 के equal greater than है तो function की value 7 है तो इसी पर चेक करते हैं जब function x is equal to 4 पर चेक करते हैं continuous की condition तो f of 4 पर चेक कर लिजेगा आपके पास में आएगा 3 equation number first इसी प्रकार से आपके पास में आएगा function of is 4 प्लस में 0 या 4 प्लस में 0 लिख सकते हो आप इसको guys देखेगा limit h tends to 0 function of क्या आएगा 4 प्लस में h आएगा तो limit h tends to 0 कब जब function की value 4 से greater than है 4 से greater than है तो a x प्लस में b आएगा जहां पर भी आपको x दिखाई दे रहा है वहां पर आप क्या रखोगे 4 प्लस में h रखोगे तो a यहां पर आपके पास में आ गया 4 प्लस में h प्लस में b is equal to limit h tends to 0 यह आपके पास में multiply कर लिजेगा a4 a4 प्लस में h प्लस में b multiply कर दिए आप यहां पर h is equal to 0 पूट कर दिजेगा तो limit हट जाएगा यहां से तो क्या आजएगा 4 a प्लस में b equation सकती हो समीकर्ण एक वे दो से समीकर्ण एक वे दो से क्या बनाओगे की 4 a प्लस में b equal 3 equation number क्या आजएगी यह condition यह condition आगे एक condition आपके पास में x is equal to 6 लेकर चलोगे तो वहां से आजएगी अब देखिएगा अब एक इस इस इकल टू 6 पर f of 6 पर फंक्शन की वेल्यू क्या है 7 है equation number 4 अब चेक करोगे f of 6 प्लस में 0 राइट हैंड ले सकते हो मैंने यहां पर दोनों पर राइट हैंड लिया है आप left hand भी ले सकते हो आपकी मर्जी है क्योंकि function क्या है इस interval में आपको continuous दिया गया है और only for a और b की जस्ट इससे पहले वाला क्यूस्टन सी की वेली फाइंड की थी तब मैंने कहा दो ही कंडिशन आपको फोल करने यह आपको दिखाए दे रहेंगी साथ में यह देखी गा तो यहाई पर दो कंडिशन लेकर चलेंगे चलिएगा इसको लिखेंगे क्या है यहां जहां जहां आपके पास में एक्स दिखाए दे रहा है अब कंडिशन चक करोगे ने फंक्षन में आपको दिया गया है कि जब 6 से बड़ा है तो तो 6 से बड़ा है गाईज तो यहां पर चेक कर सकते हो आपकि only for 7 यह तो हमारे पास में equation नहीं बना रही तो अब हम क्या करेंगे 6-0 पर लेके चलेंगे 6-0 पर चेक करेंगे तो 6 से value छोटी है तो function की value यह आ रही है तो हमारे पास में equation बनानी बहुत ही जुरूरी है तो यहां पर 6-0 करोगे गाईज ठीक है इसलिए मैंने मैं पहले आपको plus किया था कि कहीं पर बच्चों के doubt नहरे जाए कि plus क्यों नहीं किया असर ने तो इसलिए मैं plus लेके चला था अब यहां पर क्या करना है आपको minus करना है तो 6-h आपको यहां पर 22 सीमा लेके चलनी ही पड़ेगी 22 सीमा ही लेके चलनी पड़ेगी गाईज राइट हैंड से आप इसको शोलने ही कर पाऊगे तो चलिएगा कि एच टेंस टू जीरो आपके पास में मन गया एच माइनस एच प्लस में बी यह कंडिशन बन गई तो यहां पर लिख होगे कि लिमीट एच टेंस टू जीरो इक्वेशन नमबर 5 समीकरण 4 वै फाइप से क्या करोगे 6 एप्लस वै इक्वेशन नमबर 6 यह एक्वेशन आगे अब आपके पास में equation number 3 और equation number 6 से आप क्या करोगे दोनों को सब्ट्रेक कर दीजेगा क्या करोगे equation 6 minus क्या करोगे equation number 3 यह condition लगाओगे तो आपके पास में होगा 6a plus में b equal 7 और यह होगा 4a plus में b equal 3 यहां से minus का minus का minus का यह cancel होजाएंगे यह हमारे पास में बचेगा 2a is equal to 4 a is equal to कितना होगा 2 a की value आपके पास में 2 आ गई तो आप आपकी मर्जी है कौन सी भी equation में put कर सकते हो आप near कर दिया 3 number में put a is equal to 2 put कर दिया तो कितना होजेगा यहां पर 8 होजेगा प्लस में b is equal to 3 तो b की value आजएगे 3 minus 8 is equal to minus क5 यहनी b की value आपके पास में माइनस के 5 बी की value आपके पास में guys क्या आगई minus के 5 तो आपके पास में a is equal to 2 वैब b is equal to minus के 5 पे function क्या रहेगा यह value इस function में रख दीजिएगा इस function में रख दीजिएगा तो function क्या रहेगा 4 और 6 पे क्या रहेगा continuous रहेगा continuous रहेगा तो आपको a और b की value find करनी थी guys तो आज की class में हम इतने ही question करेंगे यह class आपको अच्छे लगी हो तो share करना like करना और comment जुरूर करना कि शर्फ बहुत अच्छा लग रहा है समझ में आ रहा है अगर नहीं समझ में आ रहा तो भी comment कीजिए आपको और बहतर तरीके से कराने की कोशिश करूँगा और मैं यही कोशिश करूँगा कि आपका जल्द से जल्द श्लेविश complete किया जाए अच्छे तरीके से आपको समझ में भी आए तो गाइज next class class में मिलते हैं कुछ नए के साथ जैहिंद जैवार्थ